Video editing हर कोई सीखना चाहता है video editing. सो गाइस आज की इस Video में full complete video editing आपको सिखाने वाला हूं Mobile से। सो गाइस Video बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो यार अगर आपने इस Video को पूरा कंप्लीट देख लिया तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि आप video editing बहुत आसानी से सीख सकते हो। सो गाइस Video बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, Video को पूरा एंड तक जरूर देखना, पसंद आए तो like करना, चैनल को subscribe कर देना और हाँ इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना। सो यार video editing करने से पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि ग्रीन स्क्रीन रिमूवर या फिर की एनिमेशन या फिर टेम्पलेट। बहुत अच्छे अच्छे टेम्पलेट किस एप्लीकेशन में आपको मिलते हैं, आज की इस Video में सब कुछ बताने वाला हूँ। सो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए मैं डायरेक्ट आपको लेके चलता हूँ Mobile की स्क्रीन पे।
ओके सो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से Powerdirector सर्च करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली मैं डाउनलोड करके रखा था, तो आप डाउनलोड कर लीजिए। Powerdirector को डाउनलोड करके ओपन करने के बाद तो सिंपली आप देख सकते हो कि जैसे आप ओपन करेंगे ना तो आपको बहुत सिंपल इंटरफेस देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने बहुत सारी Video को एडिट किया हूँ और उसके नीचे आपको मिलेगा न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन, ठीक है। जस्ट इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी रेशियो हो जाएगी, यहाँ पे आप प्रोजेक्ट का नाम भी दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम देता हूँ, जैसे मैं ट्राई लिख दिया हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं डन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं रेशियो चूज़ कर लेता हूँ। तो मुझे यूट्यूब के लिए Video एडिट करना है तो मैं पहला वाला चूज़ करूँगा 16.9 का, जो कि ये रहा। जैसे ही चूज करेंगे तो आपकी यहाँ पे गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो सिंपली गैलरी ओपन हो जाएगी तो यहाँ से आप अपनी उस Video को चूज कर लीजिए जिस Video को आपने शूट किया था। तो सिंपली मैं इस Video को शूट किया था तो चूज कर लिया। करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसी Video पे एक बारी क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे यहाँ पे टाइमलाइन पे। टाइमलाइन पे आपको आने के बाद इसको आपको देखना है, जो बेकार का पार्ट है, फालतू का पार्ट है, जिसमें आप कुछ नहीं बोल रहे हो, उसको कैसे ट्रिम करके डिलीट करें, वो ध्यान से देखना कैसे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इस Video को प्ले करके देख लो कहाँ से आप बोलना स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। तो मैं बोलना स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं आगे करके दिखा देता हूँ आपको। मैं बोलना स्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ से, ये यहाँ पे। तो जस्ट इस Video पे क्लिक करना है, यहाँ पे एक पेंसिल वाला आइकन आएगा, इस पे क्लिक करके पहले ऑप्शन को क्लिक कर देना है जो कि है स्प्लिट का। तो मैं इस पे क्लिक करूंगा तो आपकी Video दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। तो समझ जाओ कि आपका जो पहला वाला पार्ट था ये फालतू का पार्ट था, तो इसको डिलीट करना है। तो जस्ट इस Video पे क्लिक करके यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर दो, आपकी Video डिलीट हो जाएगी, ठीक है। ये ऐसे ही कुछ लास्ट में भी पार्ट है जो कि फालतू का है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो कि कहाँ से मैं बोलना बंद किया हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये हाँ तो मैं प्ले करके देख लेता हूँ, ऐसे प्ले करके देख सकते हो ऐसे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करके पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे स्प्लिट करके और इसको डिलीट कर दूंगा। ये हमारी Video इतनी जो है जो कि पूरी मेन है, ठीक है। इसमें उसके बाद आपको इसमें क्या करना है, इसमें कलर ग्रेडिंग करना है। तो कैसे करना है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो इसमें टेक्सचर वगैरह सैचुरेशन वगैरह सब कुछ कम है, इसको हम कलर ग्रेडिंग करेंगे। उसके लिए आपको Video पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पेंसिल वाला आइकन पे जाना है और यहाँ से आपको मिल जाएगा एडजस्टमेंट का ऑप्शन, ये रहा। तो इस पे क्लिक करके यहाँ पे अगर ब्राइटनेस कम है तो बढ़ा सकते हो, कम है तो बढ़ा सकते हो, ज़्यादा है तो कम कर सकते हो। यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हो, सैचुरेशन को भी बढ़ा सकते हो, तो मैं इतना बढ़ा देता हूँ। और यहाँ पे टिंट को भी बढ़ा सकते हो, यहाँ से शार्पनिंग को भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। इतना करने के बाद बैक आ जाओ। उसके बाद मैं सारे टूल को एक ही बार मैं समझा देता हूँ कि किस टूल का क्या काम है। तो जैसे Video पे क्लिक करोगे, यहाँ पे पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले तो स्प्लिट का है, दूसरा पे यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन है, तीसरा ऑडियो मिक्सिंग का, चौथा ऑडियो टूल का, पांचवा फिल्टर का, और छठवां एडजस्टमेंट का, और सातवां स्पीड का, और आठवां एफेक्ट्स का, और नौवां स्टेबलाइजर का, और दसवां स्किन स्मूथनिंग का, यहाँ पे flip and fit and flip का है, उसके बाद बैकग्राउंड का है, उसके बाद रिप्लेस का है, उसके बाद पेन एंड जूम का है, उसके बाद क्रॉप का है, उसके बाद रोटेट का है, उसके बाद फ्लिप का है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे इस Video को आप डुप्लीकेट करना चाहते हो तो यहाँ पे डुप्लीकेट कर सकते हो, इस Video को रिवर्स करना चाहते हो तो लास्ट वाला टूल पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो सारे टूल को मैंने समझा दिया। अब हम इस Video को एडिट करेंगे। कैसे करेंगे, तो अगर आप इस Video में कट लगाना चाहते हो, जैसे मुझे कट लगाना है पाँच सेकंड में, तो मैं जैसे Video को पाँच सेकंड पे ला दिया और इस Video पे क्लिक करके यहाँ से पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे स्प्लिट कर दूंगा, हो गया। उसके बाद अगर मैं इसको दस सेकंड पे कट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे जाके Video पे क्लिक करके और यहाँ पे पेंसिल वाला आइकन पे जाके स्प्लिट कर दूंगा। इसको मैं पंद्रह सेकंड पे करना चाहता हूँ तो पंद्रह सेकंड पे जाके स्प्लिट कर दूंगा। इसको मैं बीस सेकंड पे करना चाहता हूँ तो बीस सेकंड पे जाके इसको स्प्लिट कर दीजिए। और यहाँ पे जितने Video में आपके कट लगे हैं उसके बीच में अगर आप इफेक्ट्स लगाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। तो जस्ट इस पे आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे जो कि बहुत ही है, बहुत ज़्यादा हैं। आप यहाँ पे बहुत जो भी आपको यूज करना है वो यूज कर सकते हो। तो सिंपली मैं आपको एक चीज़ लगा के दिखाता हूँ, एक इफेक्ट। जैसे यहाँ पे है पहला बेसिक पे है लास्ट वाला, ठीक है। तो इसको मैं जस्ट क्लिक कर दूँ। क्लिक करने के बाद ये आपकी टाइमलाइन में कितने सेकंड रखना चाहते हो वो आप यहाँ से बढ़ा और घटा सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको रखना चाहता हूँ जस्ट एक सेकंड से कम रखना चाहता हूँ, ठीक है। या ऐसे कर करके आप सारी टाइमलाइन पे सारे पे जहाँ पे कट लगाया हो वहाँ वहाँ पे आप लगा सकते हो। तो ये लगा दिए। लगाने के बाद आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है। उसके बाद अगर आप इसमें चाहते हो कि आप अपना लोगो लगाएं, उसके लिए आपको यहाँ पे लेयर मिल जाएगा जो कि ये रहा है। तो लेयर पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फोटो पे जाना है। फोटो पे जाओगे तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप अपना लोगो लगा सकते हो। तो सिंपली मैं लोगो को ढूंढ लेता हूँ। तो ये रहा मेरा लोगो। इस लोगो को मैं यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करूँगा तो ये हमारा लोगो आ जाएगा टाइमलाइन के नीचे लेयर पे। तो इसको मैं उंगली से खींच के इसके Video के बराबर कर दूंगा, ठीक है। और बराबर करने के बाद इसको अगर आप छोटा कर लीजिए, यहाँ से छोटा बड़ा होगा। तो अगर आप इसको नीचे रखना चाहते हैं तो नीचे रख सकते हैं, ऊपर रखना चाहते हैं तो ऊपर रख सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि आप देखते भी हो कि मेरी Video में हमेशा लोगो यहाँ पे टॉप ऊपर रहता ही है, ठीक है। तो मैं इसको छोड़ दिया यहाँ पे ले जाके, ओके। उसके बाद आपको यहाँ से अगर इस Video में टेक्स्ट कोई लिखना है तो सिंपली आपको फिर से जाना है लेयर पे। और टेक्स्ट कहाँ से लिखना है, अगर आप स्टार्टिंग से लिखना चाहते हो तो स्टार्टिंग में लाओ टाइमलाइन को, बीच में लिखना चाहते हो तो बीच में लाओ। तो मैं स्टार्टिंग से लिखना चाहता हूँ तो स्टार्टिंग पे लाके आपको यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट का। टेक्स्ट पे मिल जाने के बाद आपको यहाँ पे जो भी लिखना चाहते हो वो यहाँ से बहुत आसानी से लिख सकते हो। यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको टेक्स्ट का इफेक्ट मिल जाएगा जो कि आप अपनी Video में यूज कर सकते हो। तो सिंपली मैं इसको यूज करता हूँ, ठीक है। तो मैं जस्ट इस पर आपको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद प्लस वाला आइकन पे क्लिक करोगे, व्यू भी आपके सेकंड लेयर पे आ जाएगा। इसको आप जितना बड़ा रखना चाहते हो उतना बड़ा रख सकते हो। तो सिंपली मैं इसको बड़ा कर देता हूँ Video के बराबर। और इसमें लिखना क्या है वो आपको ध्यान से देखना है, आपको चूज़ करना है। तो जस्ट इस पे टाइटल पे क्लिक करके यहाँ पे पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पे एडिट टेक्स्ट मिलेगा। टेक्स्ट पे क्लिक करोगे, अगर आप इसमें लिखना चाहते हो जो भी वो लिख सकते हो। तो सिंपली मैं अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ, Technical Kasi, ठीक है। यहाँ से डन कर देता हूँ, ये आ चुका। अगर आप इसको छोटा करना चाहते हो तो छोटा भी कर सकते हो, और इसको रोटेट करना चाहते हो तो रोटेट भी कर सकते हो। तो मैं इसको छोटा करूँगा लेकिन सीधा रखूँगा।
ये हो गया, इसको मैं यहाँ पे नीचे रख देता हूँ। ओके, देख सकते हो कि हमारा Video के नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद अगर इसमें आप कोई और लेयर ऐड करना चाहते हो, जैसे मैं इसमें क्रोमा की का भी ऑप्शन होता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको जस्ट लेयर पे जाना है, यहाँ से Video पे क्लिक करना है और अपनी गैलरी से कोई भी चीज़ ले सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे एक लिया हूँ इंस्टाग्राम का, तो इसको मैं ऐड कर लेता हूँ। ओके, ऐड करने के बाद ये आपके टाइमलाइन के नीचे आ जाएगा। इसको अगर आप स्टार्टिंग में रखना चाहते हो या एंड में रखना चाहते हो वो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। तो सिंपली मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और करने के बाद यहाँ पे Video के साइड में रख लेता हूँ, ठीक है। साइड में रखने के बाद आपको अगर ये टाइमलाइन के स्टार्टिंग से रखना चाहते हो तो रख सकते हो, अगर थोड़ा सा पीछे रखना चाहते हो तो भी रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे पाँच सेकंड पे रखता हूँ और जस्ट इस Video पे क्लिक करके यहाँ से पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको जाना है, यहाँ पे ये रहा क्रोमा की, आपको लास्ट में मिल जाएगा जो कि ये रहा। तो जस्ट इस क्रोमा के पे क्लिक करना है। यहाँ पे, यहाँ पे पिकर जो दिया हुआ है ना, पिकर रेंज, इस पे प्लस पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे जो ग्रीन वाला पार्ट है उसको ऐसे ले जाके छोड़ दो, ये आपका बैकग्राउंड हट जाएगा, यानी कि ग्रीन स्क्रीन हट जाएगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये ग्रीन स्क्रीन हट गया है। तो मैं आपको प्ले करके एक बारी दिखा देता हूँ, देखना यहाँ पे देख सकते हो ये आ गया इंस्टाग्राम का लोगो। थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ, ये जस्ट यहाँ पे रख लेता हूँ, ठीक है। तो आप देखना ये आपको कुछ इस तरह से एनिमेट होके आ जाएगा। ओके, हो चुका। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप इस Video में यहाँ से और Video ऐड करना चाहते हो जैसे इसके पीछे, तो आपको क्या करना है, ये पहले वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है जो कि है ये मीडिया वाला है। इस पे क्लिक करके आपकी गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद आप दूसरी Video को चूज़ कर सकते हो। तो सिंपली मैं ये दूसरी Video को चूज़ कर लेता हूँ। जैसे ये Video ख़त्म होगा उसके बाद ये वाली Video आ जाएगी। तो हमें तो अभी इतना ही करना है, तो इतना ही एडिट करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इतना आप कर चुके हैं। अगर इसमें आप की एनिमेशन लगाना चाहते हो तो भी बता देता हूँ। सो गाइस Video में मैं ज़्यादा जो मेन मेन पार्ट है ना वो मैं कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट पार्ट भी लाऊंगा, तो पहले जो मेन है वो बता देता हूँ। नेक्स्ट Video में नेक्स्ट पार्ट में सारी चीज़ें कवर करके आपको बता दूंगा। तो चैनल को subscribe करके रखना और इस Video को ज़रूर like करना अगर मेरे video editing का तरीका आपको पसंद आए तो, ठीक है। तो सिंपली मैं इसमें क्या करता हूँ, यहाँ पे आपको जाना है लेयर पे और यहाँ से कोई भी आप एक सोशल मीडिया का वो ले लीजिए लोगो। तो सिंपली मैं ये ले लेता हूँ जो कि है ये लाइक वाला, ठीक है, ये रहा, तो इसको मैं चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आपका नेट कंपलसरी ऑन होना चाहिए, तभी ये थोड़ा सा डाउनलोड होने में टाइम लेगा, ठीक है। जैसे डाउनलोड होगा उसके बाद जस्ट आपको इस ये आपके टाइमलाइन के नीचे आ जाएगा। तो ये डाउनलोड होके आपके टाइमलाइन के नीचे आ गया। तो अगर आप इस Video को मतलब इस पार्टिकल को पूरा Video में करना चाहते हो तो ये कर सकते हो। तो मैं इसे पूरी Video में कर देता हूँ। अगर इसको छोटा करना चाहते हो तो आप छोटा कर सकते हो। तो इसको यहाँ पे रखना है, ठीक है। तो सिंपली मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। रखने के बाद आप ये देख सकते हो कि मैंने इसको यहाँ पे रख दिया। रही बात की एनिमेशन की, तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे ये रहा, तो मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ और की एनिमेशन लगाते हैं इस पर। तो उसके लिए ये वाला जो इंस्टाग्राम का था लोगो वाला, इसमें हम की एनिमेशन लगाएंगे। तो इसको साइड में करते हैं, जो नीचे वाला है हार्ट वाला, इसको यहाँ पे रख लेते हैं और इंस्टाग्राम वाला यहाँ पे। और यहाँ से मैं चाहता हूँ कि ये पूरी Video में यहाँ से ऐसे ऐसे ये घूम के वापस यहीं पे आ जाए। तो उसके लिए हम सिंपली आपको ध्यान से देखना है Video को। तो मैं यहाँ पे इसको रख लेता हूँ, ठीक है। रखने के बाद आपको यहाँ पे एक प्लस वाला आइकन मिल रहा होगा, देख सकते हो यहाँ पे जहाँ पे मेरा टच है वहाँ पे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तो आपको थोड़ी सी Video में आगे जाना है और प्लस पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे डुप्लीकेट फ्रॉम करना चाहते हैं, नेक्स्ट की फ्रॉम, तो मैं डुप्लीकेट लेयर वाला कर देता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा आगे ले जाता हूँ और इसको मैं Video के टॉप पे ले जाता हूँ यहाँ पे। फिर यहाँ पे जाता हूँ और Video को यहाँ यहाँ पे लेके आता हूँ, ठीक है। फिर मैं इस Video को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ और इस Video को यहाँ पे लेके आता हूँ और लास्ट में जाता हूँ और इसको मैं इसको मैं यहाँ पे लेके आके वापस छोड़ देता हूँ। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ ये कहाँ से कहाँ चलेगा, देखना ध्यान से, देख सकते हो ये यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे गया, नीचे आया और वापस गायब हो गया, ठीक है। यहाँ से की एनिमेशन आप लगा सकते हो। और ये जो Powerdirector है ना, ये जो Powerdirector है, इसमें आपको वाटर मार्क देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप ये वाला Powerdirector का लिंक चाहते हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे दूंगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं दूंगा, इसमें मुझे कॉपीराइट या फिर स्ट्राइक आने का चांस है, ठीक है। तो सिंपली इस Video को ध्यान से देखना और पसंद आए तो like करना, चैनल को subscribe कर देना। तो मैं सबसे पहले आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि इस Video को फुल एचडी में 4K में एक्सपोर्ट कैसे करना है, ठीक है। तो समझ लो कि आपने पूरी Video को एडिट कर दिया है, तो हमारी पूरी Video एडिट हो चुकी है। इसको अगर आप अपलोड करना चाहें यूट्यूब पे तो उसके लिए तो एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो आप तो आपको यहाँ पे टॉप कॉर्नर पे मिल जाएगा एक्सपोर्ट का ऑप्शन, तो जस्ट इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत ऐसे रेजुलेशन मिल जाएंगे जिसको आप अपनी Video में एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो सिंपली मैं आपको देख सकते हो यहाँ पे अल्ट्रा एच डी फोर के है, फुल एच डी है और सेवन ट्वेंटी पी है और थ्री सिक्सटी पी है। तो आपको फुल एच डी यानी कि फोर के में करना है तो आपको फोर के में चूज़ करना है, यहाँ पे प्रोडक्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपकी Video बहुत आसानी से आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी।
सो यार उम्मीद करता हूँ आपको Video पसंद आया होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। सो भाई Video पसंद आया तो like कर देना, चैनल को subscribe कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।